अयोध्या में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा के चलते देश भर का माहौल राममय है। हर कोई अलग अलग माध्यम से अपनी भावना, अपनी खुशी जाहिर कर रहा है। इसी कड़ी में आध्यात्मिक चिंतक डॉक्टर विवेक तांगड़ी ने इस ऐतिहासिक समय पर अपने विचार साझा किए।
अपने सभी सनातनी भाइयों और भारतवर्ष के प्रत्येक नागरिक को इस शुभ मंगल कामना को प्रेक्षित करना चाहता हूं कि हमारे रामलला अब सैकड़ों वर्ष की संघर्ष के बाद विराज चुके हैं, और वो भी एक दिव्य और भव्य स्थान पर, वही जो उनका जन्म स्थान था। राम जी के विराजते ही राम राज्य आ गया है। लेकिन मेरा एक अनुरोध आप सबसे भी है कि राम राज्य तो आ गया है, परंतु राम राज्य की जो सबसे बड़ी विशेषता थी कि राम राज्य राजा से नहीं प्रजा से चलता था। तो अब राम जी अपने स्थान पर बैठ गए हैं हम लोगों के लिए। अब हम लोग का अपना कर्तव्य है कि प्रजाजन उसी सुख शांति के अनुभव को एक दूसरे में साझा करें और एक स्वच्छ और समृद्ध वातावरण में इस देश की, इस राष्ट्र की तरक्की के लिए कार्य करें, तभी वास्तविक राम राज्य आएगा। हमारे रामलला तो बैठ गए हैं और सबको आशीर्वाद देंगे, परंतु शुभ कर्मों के लिए। तो किसी को परेशान ना करें, किसी को दुख ना पहुंचाएं, किसी को कष्ट ना पहुंचाएं, और यही राजा राम जी चाहते थे। तुलसीदास जी ने भी बहुत सुंदर कहा है कि प्रभु श्री राम को पाने के लिए सबसे सुगम मार्ग है कपट और छल से रहित होना, क्योंकि प्रभु श्री राम ने ही कहा था कि निर्मल मन संजो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। तो अपने राम को पाने के लिए स्वच्छता मन, मस्तिष्क और शरीर सब तरफ होनी चाहिए, तभी आप राम को पा पाएंगे।